गुड इवनिंग दोस्तों, चलिए फिर से एक वीडियो में स्वागत है <clears throat> जिसका टाइटल है a wise old owl. Wise मतलब बुद्धिमान होता है, ओल्ड मतलब बूढ़ा या पुराना, आउल मतलब उल्लू, यानी एक पुराना या बूढ़ा, एक बूढ़ा उल्लू। वाइस मतलब बुद्धिमान या समझदार, एक समझदार बूढ़ा उल्लू। इसका टाइटल यही है, यानी एक बूढ़ा समझदार उल्लू। There was an old owl, there माने वहाँ, वाज माने था, एन ओल्ड आउल मतलब एक उल्लू, <clears throat> एक बूढ़ा उल्लू, ओल्ड मतलब बूढ़ा होता है, आउल मतलब उल्लू, यानी वहाँ एक, एन मतलब एक होता है। यह ओवेल है इसलिए एन लगा है, अगर यह कॉन्सोनेंट से शुरू होता तो इसके आगे ए लगता, और इस जिस इसलिए यहाँ एन लगा है क्योंकि ये ओवेल है, इसलिए यहाँ इसके आगे एन लगा है। There was an old old owl, यानी वहाँ एक <clears throat> ओल्ड मतलब बूढ़ा, आउल माने उल्लू, वाज माने था, वहाँ एक बूढ़ा उल्लू था। Who lived in an oak tree, who माने माने जो, लिव्ड माने रहता था, इन ए ओक ट्री यानी ओक ट्री मतलब कोई ओक पेड़ है उस पे रहता था। एवरी डे माने प्रत्येक दिन, ही ऑब्जर्व माने वह, ऑब्जर्व माने देखना होता है, ही ऑब्जर्व माने वह देखता था, इंसिडेंट मतलब घटना होता है, माने वह रोज घटना देखता, दैट ऑकर्ड माने उसके, ऑकर्ड अराउंड हिम माने उसके अराउंड मतलब चारों तरफ, मतलब जो हो, जो होता था उसे वह देखता था। यस्टरडे मतलब कल, यानी जो बीत गया हो उसे यस्टरडे कहते हैं। Yesterday he was as a young boy help help an old man. He was मतलब वह देखता है एज ए यंग बॉय एक जवान लड़के को, हेल्प मतलब सहायता करता है, एन ओल्ड मैन एक बूढ़े, ओल्ड मतलब बूढ़ा होता है, एक ओल्ड मैन मतलब आदमी, एक बूढ़े आदमी की सहायता करता है। कैरी ए हैवी बास्केट, जो <clears throat> कैरी हैवी बास्केट, हैवी मतलब भारी होता है, बास्केट मतलब टोकरी, कैरी माने ले जाना, जो कि एक बहुत भारी टोकरी ले जा ले जाता है, उसका सहायता करता है यह जो लड़का है, यंग बॉय। टुडे आज, he saw a young girl, today मतलब आज होता है, ही सॉ मतलब वह, सॉ मतलब देखना होता है, ए यंग गर्ल माने एक जवान लड़की, shouting at her mother, shouting मतलब चिल्लाती है, एट मतलब पर, हर मदर मतलब अपनी माता, माने अपनी माता पर चिल्लाती है एक जवान लड़की।
The more he saw, वह अधिक देखता है, the less he spoke. More मतलब अधिक होता है, सॉ मतलब देखना, ही माने वह होता है। The less, less मतलब कम होता है, ही स्पोक वह कम बोलता है, अधिक देखता है कम बोलता है वह जो उल्लू है। As the days went on, ऐसे ही दिनों को उसने जारी रखा। He spoke less but heard more. He माने वह, स्पोक माने बोलता है, लेस मतलब कम, बट लेकिन, हेयर्ड मोर लेकिन, हेयर्ड मतलब सुनना होता है, मोर मतलब अधिक, लेकिन अधिक सुनता है। The old owl heard people talking and telling stories. The मतलब तो कुछ नहीं होता है, बस ऐसे आगे लग जाता है। ओल्ड मतलब उल्लू, ओल्ड मतलब बूढ़ा होता है, सॉरी, ओल्ड मतलब बूढ़ा, आउल मतलब उल्लू, हेयर्ड माने सुनता है, पीपल माने लोगों से। बूढ़ा उल्लू जो है वह सुनता है लोगों से, टॉकिंग माने बात कर रहे हैं, एंड माने और, टेलिंग स्टोरीज माने एक कहानी कह रहे हैं और बात कर रहे हैं, इस एक कहानी की लोग बात कर रहे हैं। He heard a woman, ही माने वह, हेयर्ड मतलब सुनता है, ए वोमेन एक औरत से, saying an elephant jump over a fence. Saying मतलब कहती है, वह है उल्लू जो है, ही हेयर्ड ए वोमेन एक औरत से सुनता है, जो औरत है वो कह रही है, सेइंग माने कहना होता है, एन एलिफेंट एक हाथी, जंप, जंप माने कूदना, ओवर माने ऊपर, ए फेंस माने एक बाढ़ के ऊपर कूदती है। He heard a man, ही माने वह, हेयर्ड माने सुनता है, ए मैन माने एक आदमी से, जो saying that he had never made a mistake, सुनता है एक आदमी से जो कह रहा है कि he had never made a mistake, उसने कभी गलती नहीं की। मिस्टेक मतलब गलती होता है, नेवर माने कभी नहीं, मेड माने, मेड मतलब तो वैसे बनाया होता है, लेकिन इसका जो है हिंदी होगा he made never, he had never made a mistake, उसने गलती कभी नहीं की। The old owl had seen and heard, the old owl यानी बूढ़ा उल्लू, हैड सीन देखता है, एंड और हेयर्ड, हेयर्ड मतलब सुनता है, what happened माने क्या हुआ लोगों, लोगों के बीच। There were some who became better, there माने वहाँ, वेयर माने थे, सम माने कुछ, हो माने जो, बिकेम बेटर माने वहाँ कुछ अच्छा होना था, सम who became worse कुछ बुरा होना था। <clears throat> But the old owl in the tree, लेकिन बूढ़ा आउल मतलब उल्लू, बूढ़ा उल्लू इन the tree पेड़ पर, हैड बिकम वाइजर, But the old owl in the tree had become wiser. But मतलब लेकिन, ओल्ड मतलब बूढ़ा, आउल इन द ट्री माने पेड़ पर जो बूढ़ा उल्लू था, हैड बिकम वाइजर वह समझदार था। ईच एंड एवरी डे यानी प्रतिदिन, ईच एंड एवरी डे मतलब होता प्रतिदिन। अब हमें इससे moral क्या मिलती है? <clears throat> Moral मतलब शिक्षा होता है। Be more observant, be more मतलब अधिक देखना। Talk less and listen, talk less मतलब टाल्क माने बोलना, लेस मतलब कम, अधिक देखना कम बोलना, एंड मतलब और, लिसन मोर मतलब अधिक सुनना। This will make us wise, यह हमें समझदार, मेक माने बनाना, विल माने करेगी, यह हमें समझदार बनाएगी। Thanks for watching of this video.